Hello everyone, welcome back to my channel.
Hi everyone, welcome to Aparna's kitchen.
मैं हूं अपर्णा।
मैं हूं।
आज मैं लाई हूं नवरात्रि व्रत के लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी और इसे आप बहुत ही जल्दी फटाफट बना सकते हैं और बिना फ्राई किए हुए बनाएंगे। तो यहाँ पे हमें वन फोर्थ कप साबूदाना लेना है। इसे हमें करीब दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप चावल। जो चावल व्रत में खाए जाते हैं वही चावल मैंने लिए हैं। तो इन्हें समा के चावल या फिर भगर भी बोलते हैं। मार्केट में आपको ये इजीली मिल जाएंगे। तो इन्हें हमें रोस्ट करने के बाद एक ही साथ ग्राइंड कर लेना है साबूदाना और चावल को। तो अब ये ग्राइंड हो गया है। तो अभी हमें लेनी है एक कढ़ाई। कढ़ाई में आप यहाँ पे थोड़ा सा घी ऐड कर दीजिए एक चम्मच, और इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा जीरा, और यहाँ पे मैंने हरी मिर्च ऐड की है, थोड़ी सी रेड चिली भी ऐड कर दी है और इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती भी मैंने ऐड की है। और इन सारी चीज़ों को हम फ्राई कर लेंगे। तो अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते हैं तो जीरे को हटा सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैंने अदरक भी ऐड की है ग्रेट करके, तो अदरक को भी स्किप कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते हैं तो। तो इन्हें हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ कप पानी। मतलब जितना मैंने यहाँ पे साबूदाना और चावल ऐड किया ना, उसका हमें डेढ़ गुना पानी इसमें ऐड करना है। तो यहाँ पे पानी ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे व्रत वाला नमक। तो नमक यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें और अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे। फिर हम इसमें एक बॉयल आने देंगे। और देखिए पानी में अच्छा सा बॉयल आ गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा साबूदाना चावल का मिक्सचर। तो थोड़ा थोड़ा ऐड करें और हीट को यहाँ पे आप थोड़ा कम कर लें ताकि इसमें लम्स ना बने। और बस हम यहाँ पे इसको मिक्स करते जाएंगे और थोड़ी ही देर में ये देखिए इस तरह से गाढ़ा हो जाएगा। तो इस टाइम आप हीट को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा मीडियम कर लीजिए और बस यहाँ पे हम इसे ओपन ही कुक कर लेंगे। और अब देखिए ये इस तरह से डो की फॉर्म में आ गया है। और देखिए इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो बस हमारा डो ये बनके तैयार हो गया है। तो इसे अब हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा फूल जाए और थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए। और गैस की हीट को आप यहाँ पे ऑफ़ कर दें। तो करीब मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है। इतना ठंडा हो गया है कि हम इसे टच कर सकें। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, वरना जो भी चीज़ें हम इसमें मिक्स करेंगे वो अच्छे से इसमें मिक्स नहीं हो पाएंगी। तो जैसे ही थोड़ा सा ये गुनगुना रहे वैसे हम यहाँ पे इसमें तीन बॉयल्ड आलू ऐड करेंगे, जिन्हें मैंने मैश कर लिया है और इन्हें मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो अगर आपको जल्दी है तो आप आलूओं को मैश करके फ्रिज में रख दीजिए ताकि वो जल्दी से ठंडे हो जाएं।
क्योंकि इसमें ठंडे आलू ही हमें ऐड करने हैं। और यहाँ पे देखिए आलू को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, क्योंकि आज मैं आपसे दो रेसिपी शेयर करूँगी और कढ़ाई वाला मिक्सचर ठंडा ना हो पाए इसलिए उसको भी मैंने ढक के रख दिया है। और यहाँ पे एक प्लेट को मैंने ग्रीस कर लिया है घी से और अब हम हमारा ये मिक्सचर इसमें इस तरह से फैला देंगे। तो यहाँ पे थिकनेस आप बहुत ज़्यादा ना करें इसकी, ना ही बहुत ज़्यादा पतला करें। तो इस तरह से मैंने स्क्वायर शेप में इसे फैला दिया है। तो अब हम इसे ट्रायंगल्स में कट कर लेंगे। आप चाहें तो आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे कट करने के बाद आप इसे तुरंत ना निकालें। देखिए इस तरह से जब आप तुरंत निकालेंगे ना तो ये टूट जाएंगे। तो हमें इसे करीब दो से तीन मिनट के लिए फ्रिज में रखना है ताकि ये थोड़ा सेट हो जाए और टूटे नहीं। तब तक हम आपको दूसरा नाश्ता बना के दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो मिक्सचर बचा हुआ था ना उसका हम इस तरह से एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से हम इसकी बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ पे हमें इसे इस तरह से बॉल्स बना लेनी है। बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं और बहुत ज़्यादा छोटी नहीं, मीडियम साइज़ की हमें इसकी बॉल्स बनानी है। तो यहाँ पे मैंने इसे बना ली है। अब चलिए इसे कुक करते हैं। तो आज हम इन्हें बिना फ्राई किए हुए बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है अप्पे पैन और अप्पे पैन में मैंने हर खाने में थोड़ा थोड़ा सा घी डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत दो से तीन ड्रॉप मैंने घी डाल दिया है। और ये अपनी बॉल्स इसमें रख देंगे और बस यहाँ पे हम इसे ढक के कुक करेंगे। फिर हम इसे टर्न कर देंगे और अब हम इसे नहीं ढकेंगे, क्योंकि अगर आप इन्हें ढक के कुक करेंगे ना तो ये सौगी सौगी से हो जाएंगे, क्रिस्प नहीं होंगे। तो हमें इन्हें ओपन ही इस तरह से अलटते पलटते हुए अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इस तरह से सेक लेना है। तो आप देख रहे हैं ना बहुत अच्छे से ये सीख रहे हैं और बहुत ही प्यारा कलर इनमें आ चुका है। तो बस इनको अब हम निकाल लेते हैं। और जो हमारा ये नाश्ता था इसको भी करीब दो से तीन मिनट हो गए हैं, तो इसको भी मैंने फ्रिज से निकाल लिया है। अब इसको हम एक बार और कट करेंगे ताकि इसके जो ट्रायंगल्स हैं थोड़े से और छोटे हो जाएं। तो आप छोटे बड़े जैसे भी बनाना चाहें बना सकते हैं। तो देखिए फ्रिज में रखने के बाद ये बिल्कुल भी टूटते नहीं हैं। तो इस तरह से मैं इसे निकाल लूँगी और अब हम इन्हें चलिए कुक करते हैं। तो कुक कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि व्रत में ज़्यादा ऑयली खाना खाना सभी को पसंद नहीं होता है। तो इस तरह से आप कम तेल में कम घी में आप ये नाश्ता बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे करीब दो से तीन चम्मच तेल ऐड किया है और अब हम इसमें ये नाश्ता फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इन्हें शैलो फ्राई किया है। आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से शैलो फ्राई करके खाएंगे ना तो काफ़ी हेल्दी भी होगा ये। और आप इन्हें हाई हीट पे फ्राई करें, नहीं तो ये टूट जाएगा अगर आप इन्हें लो हीट पे करेंगे तो। तो बस यहाँ पे मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और ये बहुत ही क्रिस्प हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक यू सो मच. और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं फेसबुक पे तो फेसबुक पेज को फॉलो करें।
तो लीजिए हमारे ये अप्पे बनके तैयार हैं, जो ऊपर से क्रिस्प हैं, अंदर से सॉफ्ट हैं। तो जो व्रत नहीं होगा ना, वो भी मांग मांग के खाएंगे ये, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मेरे घर में ये सभी को बहुत ही पसंद आए। अंदर से सॉफ्ट हैं, ऊपर से क्रिस्प हैं और खाने में तो लाजवाब हैं ही। तो आप भी इन्हें एक बार ज़रूर बनाएं और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे एंजॉय कीजिए दही की डिप के साथ, या फिर आप इसे व्रत वाली चटनी के साथ भी खा सकते हैं। Thanks for watching. Bye bye.